हेलो फ्रेंड्स, आजकल Pendrive में इंपॉर्टेंट डेटा रखना बहुत ही आसान हो गया है, बट प्रॉब्लम तब हो जाती है जब हमारी गलती से हमारे डेटा Delete हो जाते हैं, स्पेशली तब जब हमने उनका कोई Backup भी नहीं रखा होता है। तो Pendrive से डेटा को Recover करना, डिलीटेड डेटा को, बहुत ही मुश्किल और कॉम्प्लिकेटेड टास्क माना जाता है। बट मैं आपके इस मुश्किल काम को बहुत ही आसान बनाने आया हूं। मैं एक सिंपल सा ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप चुटकियों में अपने Pendrive और अपने हार्ड डिस्क से डेटा को बहुत ही आसानी से Recover कर सकते हैं। और इस चीज को अगर आपको जानना है तो आप मेरे Video को लास्ट तक जरूर देखें और पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं हम अपने Video की ओर। हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके सामने आया हूं बताने के लिए कि हम अपने Pendrive से डिलीटेड File को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है रिकुवा, और उसे मैं पहले डाउनलोड कर लेता हूं, तब मैं आपको बताऊंगा कि Pendrive से डिलीटेड File को कैसे हम लोग Recover कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप गूगल क्रोम को ओपन कर लें और इसके अंदर में टाइप करें रिकुवा। तो जब आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो जो सबसे पहला वाला जो ऑप्शन आएगा उस पे आप यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे डाउनलोड फ्री वर्जन पे क्लिक कर दें। और ये जो फ्री वर्जन है आपके सारे फाइल डिलीटेड फाइल्स को Recover करने में सक्षम है, तो इसलिए आप इस फ्री वर्जन को ही इंस्टॉल करें। इससे ही आप अपने सारे डिलीटेड फाइल्स को आसानी से इमेजेस, Photo, Document सबको आप Recover कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैंने फ्री वर्जन यहाँ पे ले लिया, प्रोफेशनल वर्जन के अभी आपको कोई आवश्यकता नहीं है, तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो देखिए File मेरा यहाँ पे डाउनलोड होने लगा। उसके बाद आप इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लें और उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर दें। तो देखिए अब ये सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो रहा है और उसके बाद आप इसे रन करा सकते हैं। अब मैं आपको ये सिखाने के लिए कि अगर आपके Pendrive से File परमानेंटली Delete हो जाती है तो किस तरह से उसको आप Recover कर सकते हैं, तो मैं अपने कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं ये मेरी, मैं इसको यहाँ से Delete करता हूँ और Delete करने के बाद कैसे मैं इसको Recover करूँगा ये मैं ट्रिक आपको बताऊंगा। तो चलिए मैंने कंट्रोल ए से इसको सबको सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैंने ये File यहाँ से Delete कर दी। अब ये File जो है ये परमानेंटली Delete हो गई। अब हमने Pendrive से चूंकि ये File Delete की है तो देखिए रिसाइकल बिन में भी मेरी कोई फाइलें यहाँ पर नहीं नजर आ रही हैं। एक्चुअली में जब हम किसी File को Delete करते हैं तो वो कंप्यूटर जहां पे थी वहीं पे रहती है, बस मेमोरी से उसका एड्रेस हटा दिया जाता है और कंप्यूटर को ये बता दिया जाता है कि आप किसी दूसरी File को उस एड्रेस पे Store कर सकते हैं। तो इसीलिए अगर कभी आपकी File Delete हो तो जल्द से जल्द आप अपने File को Recover करें तो आपके File मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन अगर आप कुछ दिनों बाद यूज़ करते हैं और अगर वहाँ कोई दूसरी File Store हो गई, सेव हो गई, तब आप उस File को Recover नहीं कर सकते हैं। तो चूंकि अभी मैंने तुरंत Delete किया है तो मैं तुरंत Recover करूंगा तो मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो इसके लिए ये जो रिकुवा सॉफ्टवेयर है आप इस पर डबल क्लिक करें और उसके बाद में आप यहाँ पे यस करें।
फिर यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप किस तरह की फाइलें रिकवर करना चाहते हैं। अगर केवल पिक्चर्स है तो पिक्चर सेलेक्ट कर दे, म्यूजिक है तो म्यूजिक सेलेक्ट कर दे, वर्ड एक्सेल की केवल फाइल है तो Document सेलेक्ट कर दे, Video है तो Video सेलेक्ट कर दे, कंप्रेस फाइल है या ईमेल है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि मेरी फाइल वर्ड की भी थी, पीडीएफ की भी थी, Photo की भी थी, Document भी थी, तो इसीलिए मैं ऑल फाइल सेलेक्ट कर देता हूँ और उसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब कंप्यूटर आपसे लोकेशन पूछ रहा है कि भाई वो फाइल जो आपने डिलीट की वो किस लोकेशन में थी। अगर आप उसे एक्यूरेट लोकेशन बताएंगे तो वो जल्दी से आपकी फाइल रिकवर कर देगा। तो चूंकि मुझे लोकेशन पता है तो इन ए स्पेसिफिक लोकेशन में जाके मैं अपने Pendrive का एड्रेस उसे दे देता हूं। तो चलिए मैंने यहाँ पे अपना Pendrive का एड्रेस दे दिया। तो यहाँ पे देखिए जी ड्राइव आ गया। अब मैं नेक्स्ट क्लिक करता हूँ तो कंप्यूटर यहाँ पे जल्दी से इसको स्कैन करके आपको यूज करेगा। अब कंप्यूटर यहाँ पे मेरी सारी रिकवरेबल फाइल को दिखा रहा है। अब उसमें से आप चूज कर सकते हैं कि आप किस फाइल को रिकवर करना चाहते हैं। तो ये जो ग्रीन कलर में जो फाइलें दिखा रहा है वो आप रिकवर कर सकते हैं, बट जो रेड कलर में दिखा रहा है वो रिकवर नहीं कर सकते हैं। तो जो मेरी इंपॉर्टेंट फाइल थी, class test, class details, IT return और मेरा इमेजेस, उसको मैंने यहाँ पे टिक मार्क कर दिया। अब मैं यहाँ पे रिकवर ऑप्शंस पे क्लिक करूंगा तो वो सारी फाइलें ये रिकवर करेगा। अब उसे कहाँ पे स्टोर करना है, लोकेशन वो पूछ रहा है कि ये रिकवर करके फाइल को आप कहाँ स्टोर करना चाहते हैं, तो मैंने डेस्कटॉप का लोकेशन दे दिया और मैं ओके क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए सारी फाइलें मेरी वहाँ पे रिकवर हो चुकी हैं। अब मैं इसे ओके कर देता हूँ और चलते हैं हम लोग डेस्कटॉप। तो देखिए यहाँ पे मेरे इमेजेस भी रिकवर हो गए, मेरी पीडीएफ फाइल, मेरा क्लास टेस्ट और मेरा इनकम टैक्स रिटर्न फाइल, सारा का सारा फाइल मेरा यहाँ पे रिकवर हो गया। और आसानी से आप अपने डिलीटेड फाइल्स को रिकवर कर सकते हैं। इससे न केवल आप वीडियो इमेजेस रिकवर कर सकते हैं बल्कि हार्ड डिस्क की भी फाइलों को आप रिकवर कर सकते हैं। तो जो मैंने एग्जांपल अभी आपको Pendrive के लिए बताया उसका सेम प्रोसेस आप हार्ड डिस्क के किसी भी ड्राइव में डिलीटेड फाइल्स को रिकवर करने के लिए कर सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो? पसंद आया तो लाइक एंड कमेंट्स जरूर करें और न्यू व्यूअर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट्स भी जरूर करें। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट Video में। Tata, bye bye.